नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। तारीख है आज की 25 January 2021। तो 25 जनवरी से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट बनते हैं सभी को करेंगे डिस्कस। साथ ही साथ जितने भी संबंधित स्टेटिक जीके और जीएस के प्रश्न हैं उसको भी डिस्कस करेंगे। प्रत्येक प्रश्न की जो बैक हिस्ट्री है उसको भी जानेंगे और साथ ही साथ जानेंगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट भी। Current Affairs का रिवीजन भी करेंगे, यानी कि जो पिछले इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उसको एक बार और देखेंगे। लेक्चर की पीडीएफ को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों आपको याद दिला दें कि चैनल पर रोज़ सुबह पाँच बजे ही आपके लिए Current Affairs का वीडियो अवेलेबल हो जाता है, फाइव ए एम, बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग। तो आप लोग बिल्कुल सुबह सुबह उठकर इस सीरीज़ का आनंद उठा सकते हैं। और दोस्तों इस सीरीज़ को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलते हैं आज के लेक्चर पर। पहला क्वेश्चन आपसे जो पूछा जा रहा है वो बहुत ही शानदार है, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि आज की तारीख है 25 जनवरी और 25 जनवरी का सबसे महत्वपूर्ण दिवस होता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, यानी कि नेशनल वोटर्स डे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस की शुरुआत कब से हुई थी, यानी कि नेशनल वोटर्स डे कब से मनाया जाता है। सही जवाब है इसका ऑप्शन, ऑप्शन बी, यानी कि 2011 से इसकी शुरुआत हुई है। दोस्तों आपको बता दें कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो होता है नेशनल वोटर्स डे, ये 25 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 25 जनवरी सन 1950, ठीक है, 25 जनवरी सन 1950 को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। उसके इकसठवें स्थापना वर्ष पर, जो कि हुआ था वर्ष 2011 में, नेशनल वोटर्स डे की शुरुआत की गई थी। और ये शुरुआत किसने की थी? तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। और आज है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य या यूटी में, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश में भारत के सबसे लंबे आर्च ब्रिज रोड का उद्घाटन किया गया है? तो ये कहां पर बनाया गया है? ये बनाया गया है मेघालय में, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। मेघालय के सीएम कौन है? कॉनराड संगमा, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। दोस्तों मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा ने 22 जनवरी 2021 को मेघालय के पूर्वी खासी हिल जिले के सोहबर में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज, इसका नाम दिया गया है वाहरेव ब्रिज, वाहरेव ब्रिज, ठीक है, इसका उदाहरण किया है। और इस परियोजना को 2013 में ही मंजूरी दी गई थी। 2014 में काम शुरू हुआ था, पुल दिसंबर 2018 में पूरा हुआ था। तो एग्जाम की दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसको भी जान लीजिए। मेघालय की राजधानी है शिलोंग, राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक और मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में खबरों में रहा ब्रह्मांड का डायनासोर क्या है? ब्रह्मांड का डायनासोर क्या है? तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है मैंने कम्युनिटी टैब और Telegram Channel पर भी पूछा है और इसका सही जवाब है ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन सी दुर्लभ तारों वाला एक ताराकुंज है। ठीक है, तो सही जवाब है इसका ऑप्शन सी। अब आपको यहाँ पर यह बता दें कि भारतीय एस्ट्रोसेट ने दुर्लभ तारों वाला ताराकुंज यानी कि ग्लोबुलर स्टार क्लस्टर देखा है, जिसे ब्रह्मांड का डायनासोर, डायनासोर ऑफ यूनिवर्स कहा जा रहा है। भारत का पहला बहुल तरंगदैर्ध्य अंतरिक्ष उपग्रह यानी कि multi wavelength space satellite AstroSat पिछले साल सितंबर में अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था। तब से वह ब्रह्मांड की कई गुत्थियों को सुलझाने में खगोलविदों की मदद कर चुका है। इसी कड़ी में अब खगोलविदों ने हमारी गैलेक्सी मिल्की वे में एक विशाल अजीब से गोलाकार तारा समूह ग्लोबुलर क्लस्टर की खोज की है। ऐसे तारों यानी कि स्टार्स को पाया गया है जो ब्रह्मांड में बहुत ही कम देखे गए हैं। इस तारापुंज को ब्रह्मांड का डायनासोर भी कहा गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल इसे याद रखना है। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा है। क्वेश्चन ये पूछ रहा है आपसे कि business standard banker of the year पुरस्कार 2019-20 के विजेता कौन है? तो फ्रेंड्स ये कौन है? ये हैं श्याम श्रीनिवासन, यानी कि विकल्प डी हमारा बिल्कुल यहाँ पर सही है। दोस्तों श्याम श्रीनिवासन ये फेडरल बैंक के एमडी और सीईओ हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व डिप्टी गवर्नर एस एस मुंद्रा की अध्यक्षता में पांच सदस्यों के वाले बेहद प्रतिष्ठित निर्णायक मंडल ने सर्वसम्मति से श्रीनिवासन के नाम पर मुहर लगाई है। उन्हें ऐसे समय में जब बैंक के अधिकांश सहयोगी हानि या अन्य मुद्दों का सामना कर रहे थे, उनके बैंक के लगातार अच्छे प्रदर्शन के लिए चुना गया है। फेडरल बैंक के संस्थापक हैं के पी हार्मिस और फेडरल बैंक की स्थापना हुई थी 23 अप्रैल 1931 में। अगला क्वेश्चन ये है कि आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? दोस्तों ये जो पासपोर्ट इंडेक्स होता है ये दो प्रकार का होता है, एक तो आपका हो गया आर्टन कैपिटल, दूसरा होता है हेनले। तो हेनले जो पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें भारत की रैंक वर्तमान में यानी कि 2021 में जो रैंक है वो कितनी है? 85 है। 2020 में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या थी? 84 थी। लेकिन आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक है 61। आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स में 2021 में भारत की रैंक है 61। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स और हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दोनों के बारे में, ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपके मन में ना रहे। तो आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स 2021 जारी हो चुका है। इस साल पावरफुल पासपोर्ट के देशों की लिस्ट में जर्मनी सबसे ऊपर है। याद रखना कि आर्टन कैपिटल में जर्मनी सबसे ऊपर है, जबकि हेनले वाले में जापान सबसे ऊपर है। तो आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में जर्मनी का जो मोबिलिटी स्कोर है वो है 134। जर्मन पासपोर्ट रखने वाले नागरिक बिना वीज़ा के निन्यानवे देशों की यात्रा कर सकते हैं। 35 देशों में जर्मन नागरिकों को वीज़ा ऑन अराइवल की सुविधा मिलती है। चौंसठ देशों में जाने के लिए जर्मन नागरिक को वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है। पावरफुल पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का स्थान है सिक्सटी फर्स्ट, इकसठवां। यह फिलीपींस, भूटान, बेनिन, गैबोन और अल्जीरिया के साथ इस स्थान पर है। इन सभी छह देशों का जो मोबिलिटी स्कोर है वो कितना है? 52 है। भारतीय पासपोर्ट धारकों को 18 देशों में जाने के लिए वीज़ा की ज़रूरत नहीं होती है। 34 देशों में भारतीय पासपोर्ट धारक को वीज़ा ऑन अराइवल की सुविधा उपलब्ध है। दूसरी ओर भारतीय पासपोर्ट धारकों को 146 देशों के लिए वीज़ा की आवश्यकता होती है। चीन के पासपोर्ट का 75 देशों में वीज़ा फ्री एक्सेस है और पाकिस्तान का पासपोर्ट जो 107वें स्थान पर है उसका 32 देशों में वीज़ा फ्री एक्सेस है। अब यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे जनवरी 2021 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक है 85। भारत का पासपोर्ट हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में 85वें स्थान पर आता है। दुनिया के अट्ठावन देश भारतीय पासपोर्ट धारकों को बिना किसी पूर्व वीजा के प्रवेश की इजाज़त देते हैं। इस स्थान पर भारत के साथ तजाकिस्तान है। याद रखना कि जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें भारत पचासीवें स्थान पर है और भारत के साथ भारत के साथ तजाकिस्तान भी है। साल 2020 में भारत का स्थान था 84। तब भी दुनिया के अट्ठावन देश भारतीय नागरिकों को बिना वीज़ा के एंट्री देते थे। हेनले एंड पार्टनर्स की पासपोर्ट इंडेक्स ग्लोबल रैंकिंग 2021 में इस बार शीर्ष के तीन स्थान पर एशियाई देश हैं। पहले स्थान पर आता है जापान, जहां के नागरिकों को दुनिया के एक सौ इक्यानवे देशों में वीज़ा ऑन अराइवल की सुविधा मिली हुई है। दोस्तों, जापानियों को दुनिया के इन 191 कंट्रीज में जाने के लिए पहले वीज़ा मिलने का इंतज़ार नहीं करना होगा, जबकि दूसरे स्थान पर आता है सिंगापुर। दूसरे स्थान पर क्या है? सिंगापुर है, जहां के नागरिकों को 190 कंट्रीज में वीज़ा फ्री एक्सेस की सुविधा मिलती है। दक्षिण कोरिया और जर्मनी संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर हैं। तो यहाँ पर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जर्मनी जर्मनी को तीसरे स्थान पर रखा गया है, जबकि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यानी कि आर्टन कैपिटल में जर्मनी जो है वो टॉप पर है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल स्पष्ट रूप से याद रखनी है क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। किस शहर में विप्रो ने अपना पहला ग्लोबल डिजिटल हब स्थापित करने के लिए फिएट क्रिस्लर के साथ भागीदारी की है? तो सही जवाब इसका क्या होगा? हैदराबाद। ठीक है, तो विप्रो के सीईओ कौन है? थेरी डेलापोर्ट हैं, ऑनर अजीम प्रेम जी हैं, हेडक्वार्टर मिलेगा आपको बेंगलुरु में, जबकि फिएट क्रिस्लर ऑटोमोबाइल्स का जो सीईओ हैं वो हैं माइकल मानले और हेडक्वार्टर मिलेगा आपको लंदन में।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा में निम्नलिखित में से किस देश ने अपना मताधिकार खो दिया है? ये क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है, ये क्वेश्चन थोड़ा पुराना है लेकिन आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो दोस्तों इसका जवाब ये है कि ईरान के साथ साथ छह अन्य कंट्रीज हैं जिन्होंने अपनी फीस जमा नहीं की है और इसकी वजह से उन्हें यूएनजीए में वो अपना मतदान का अधिकार खो चुके हैं। अगला क्वेश्चन होगा, too big to fail category में रिजर्व बैंक ने किन बैंकों को रखा है? ये क्वेश्चन भी आपके रिवीजन के लिए ही है, जिसका सही जवाब क्या होगा? ऑल ऑफ द एबव, यानी कि H D F C, S B I और आई सी आई सी आई बैंक। तो फ्रेंड्स आपको बता दें यहाँ पर कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 19 जनवरी को कहा था कि भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी का नाम ऐसे बड़े कर्जदाता बैंकों में शामिल है जो 2020 में भी घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंकों के रूप में बरकरार हैं। आरबीआई ने कहा कि ये तीनों बैंक इतने बड़े हैं कि कभी डूब नहीं सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल याद रखनी है। अब बारी है क्विज नंबर 24 की, जिसको हम आंसर करेंगे। तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी में सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाले शब्द के तौर पर किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 चुना गया है? सही जवाब है ऑप्शन, ऑप्शन सी, क्वारंटाइन शब्द को चुना गया है वर्ड ऑफ द ईयर 2020। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने बहुत ही शानदार आंसर किया है और इनमें से एक आंसर ये है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बहुत ही सही आंसर लिखा है, लेकिन यहाँ पर मैं एक आंसर को ट्रैक कर रहा हूँ मीना कुमारी जी का। इन्होंने बहुत ही अच्छा आंसर लिखा है, बहुत ही डिटेल में लिखा है और इन्होंने बहुत अच्छी जानकारी भी दी है। आप लोगों को इनके आंसर को सराहना चाहिए। बाकी के लोग जो भी, जो लोग भी अच्छा आंसर लिख रहे हैं उनके आंसर को भी आप लोग पढ़ा करें और उसे लाइक कर दिया करें। तो दोस्तों अब बारी है आज के क्विज की। आज का प्रश्न यह है कि गुजरात चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में शामिल था, यह किससे प्रमाणित होता है? ऑप्शन है आपके ग्रीक विवरणों से, बी है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से, सी जैन परंपरा से, या फिर डी अशोक के स्तंभ लेख सेकंड से। तो जो भी इसका सही आंसर है उसकी विस्तृत व्याख्या के साथ आप लोग लिखिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर कर दिया करें। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।